हेलो दोस्तो सुवागा थे आपका अपना चैनल टेकनिकल काफी यूटूब चैनल में दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको 14 व्लास 14 बारा एमेम सिलिंग फैन कोईल वाइंडिंग ओरिजिनल डाटा बताने बाले है जो होगी 48 इंच का और विल्कुल 100 पर्ट से ने यह ओडिजिनल डाटा आपको देने बाला हूँ इससे पहले दोस्तों मैंने और भी बहुत सरे डाटा का वीडियो बनाया है अगर आपने आभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका जो वीडियो का लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी वहां से जाकि आप अलग-अलग स्टैंपिंग साइज का वीडियो देख सकते हो जैसे कि 15 mm, 18 mm, 16 mm, अलग-अलग वीडियो में ने बनाया है और भी वीडियो आगे चलके आएगी तो सभी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप जाके जोरूद देख लेना और इस वीडियो में दोस्ता हम आपको बताने बाले है 12 mm, 14 plus 14 वाइल का कॉम्पानी वाइंडिंग डाटा वीडियो को दोस्तों सुरूद शल्या का लास्त तक जोरूद रखते रहे है इस वीडियो से आपको दोस्तों काफी कुछ मदद मिलते आएगी तो आए दोस्तों वीडियो स्टाट करते हैं, सबसे पहले दोस्तों आपको बता दू, यह जो वांका है इसका कुम्पानी का नाम है लिव और इसका ओसीन है, यह दोस्तों पतला हाउसिन है और housing मेरे पस नहीं था मेरे जो mystery जो मेरे पस coil winding का अगर लेके जाते है तो उससे मैंने ये वीडियो मंगा तो उसने hotsup से ये वीडियो मेरे को body का वीडियो बटाया और इसी body के अंदर दोस्तो एक coil था तो ये original coil था कुमपणी का winding का तो इसलिए मैंने उसको बोला कि मेरा को जो वीडियो करके दो कि इस कुमपणी का ये पंखा है तो वो भेजा तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो ये original winding है और इसका winding जाल चुकी है तो इसी से दोस्त हम original data निकालने वाले है तो original data निकालनेंगे और आपको साथी साथ data भी बतते जाएंगे वीडियो में continuously जूले रहेना देखिए यहां से अगर coil हम count करेंगे तब को यहां पे 14 coil जो अंदर में ये starting coil देखने को मिलेगी ये अंदर का coil होती है starting coil जो पंखा का spread भराता है उसकी बाद जो बाहर में आती है दोस्तो यह होती है running coil या फिर loading coil इसको अगर हम count करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा तो इसमें भी 14 coil है दोस्तो running coil क्या होती है पंखा की जो load होती है बहुत समलती है तो इसको running coil बोलती है फिर loading coil भी बोलती है ता यह सबसे बहर में आपको stamping size ना आपके दिखा देता हूँ कि इसका अखिर stamping size कितना है जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों देखिए आपके stamping size आप notice कीजिए इसका 12 mm इसका stamping size है बिल्कुल पतला सा कोड है और यह देखिए अब मैं इस coil को जो है काटने वाला हूँ और काट के इससे डाटा निकलने वाला हूँ तो इस तरह से coil को हम काटेंगे काटारी की मदद से लेकिन दूस्तों क्या होती है जब बहुत सारे coil होती है तब हम neon की मदद से काटते है लेकिन आपको दिखाने के लिए यहाँ पर सिर्फ cutting प्लास से काटन ने काट रहा हूँ ताकि आपको दिखने में आसानी हो तो चलिए यह करके हम सभी coil काटेंगे और इसको बहार निकल लेंगे इसमें से दो coil हम अच्छे से निकलेंगे ताकि इसमें अच्छे से डाटा निकल जाए तो देखिए coil हमने काटिंग कर लिया है अब सब को निकल देते हैं यहाँ से इस तरह से निकालेंगे और दो कोईल हम अलग से रख देंगे एक running का एक starting का देखे सभी कोईल निकाल के complete हो चुकी है इस टर्टर खाली हो चुकी है आप देख सकते हो अब यहां पी मैंने अलग अलग का लिया है यह हो गया दोस्ता हम आप starting कोईल कहें देजा इसके अपने पहले बताया तो उसका ही डाटा समसे पहले बलूंगा देखिए यह हो गया 100 यह हो गया 200 यह हो गया 300 यह पका 300 हो गया उसकी बाद साइड में कुछ वयर है यह जो है 50 ट्रान है तो यहां पर 350 ट्रान आपको जो है starting कोईल में देना परेगा विल्कुल पॉपारली पारेक कोईल में इसमें से एक वयर हम निकाल लेते हैं ताकि इसका जो SWG है वो पॉपार्ड में हम पाता कर सके तो माइक्रोमेटर के मतल से दोस्ता में इसका SWG निकालने वाल है उससे पहले वयर है थोड़ा सा इंसुलेशन जला लेंगे ताकि इसका जो परकी इंसुलेशन है वो निकल जाए और पॉपारली इसका सही SWG निकल गया है तो इसी म 0 करने के बाद वयर को इसकी बीचों बीच रखेंगे और इसको घूमाएंगे और जितने दूर ये जाएगी उतने ही घूमाएंगे जवरदस्त नहीं घूमाएंगे जितना ये जाएगे उसके बाद एक कटर कर एक साउंड आएगी उसके बाद हम इसको छोड़ देंगे त आप यहां पर आपको अच्छे से जूम कर गए दिखा था हूँ देखिए इसका आप जो है डिजिट निकल क्या है तो सबसे पहले जो नीचे में बारा लाइन है पंदरा 0.15 इसके बाद यहां पर गुनेंगे तो आएगी 0.19 mm तो 0.19 mm आ गया तो हम कैसे पता करेंगे कौन सा SWG है तो इसलिए एक चार्ट चाहिए आपको यह चार्ट आपको मेरे इस्टाग्राम पर मिल जाएगी वहाँ से जाकर पर इसे लोड कर लेना तो इस चार्ट से हम पता कर सकते है तो इसमें सबसे पहले mm में खोजेंगे कि 0.19 mm कहां पर है तो यह देखिए दुस्तो इह mm सा पर एगा 36 कॉपर वैर यानि 36 नंबर का कॉपर वैर इस्तिमल करेंगे इसकी बाद आती है दुस्तो राणिंग कोईल जो बाहर में होती है या फिर लोडिंग कोईल भी आप इस बोल सकते हो तो चलिए इसका भी ट्रान हम आपको बता देते है जैसे कि यह निकिया हमने एक क इसको वैल में देना परेगा राणिंग वैल में जो बाहर बाला होती है इसमें आयो दोस्ता आप इसका भी इस्डाबलू जी निकालेंगे और सेही जोहे जितना तरीका आपने पहले देखा है इस डाटा भी निकल सकते हो बिलकुल सेही डाटा निकलके आएगी दिखे इस इसका भी अगर हम घुमा के इसको दिखाएंगे देखिए इसके बाद यह नहीं जा रहा है आप साउंड सुन सकते हो और यहां पर अटक गया तो यहां पर भी देखिए दोस्तों 0.15 उसके बाद 1.6, 1.7 और उसके बाद आती 1.9 mm तो 0.19 mm यहां पर आ गया अब चार्ट में हम देखेंगे से ही वो सेम टू सेम ही आ गया यहां पर देखिए 0.19 mm यहां यह दोस्तों यह भी 36 नंबर का ही वायर है रानिंग में तो रानिंग और इस्टूटिंग में दोस्तों यहां पर वायर बिल्कुल सही गेज इस्तिमाल किया गया है एक ही गेज लगाया गया है तो देखिए रानिंग का भी वह 36 नंबर का आपको लगाना परेगा तो रानिंग और इस्टूटिंग में बिल्कुल सेम रहेगी आपका चले दोस्तों अब यहां पर हम वायर का टोटल वेट कितना ह देखे कितना टोटल वेट लगती है हमको एक 12 mm कोईल वायनिंग करने के लिए तो यहां पर हम देख लेते हैं दोस्तों यह देखिए 183 ग्रामस आपको वायर लगेगी 12 mm इस्टूटर वायनिंग करने के लिए 14 प्लस 14 अब खाली इस्टूटर का वेट कितना है हम यहां पर देख लेते हैं देखिए 825 ग्रामस से एक खाल इस्टूटर का वेट तो यही था दोस्तों आज का वीडियो आई होब की दोस्ता आपको यह वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों इस डाटा से आप निश्चिंत रूप से वायनिंग कीजिए और वायनिंग करने के बार इस आपके लिए बहुत ही महनत करके वीडियो बनाता हूं तो वीडियो को लाइक करेंगे तो हमको भी अच्छा लगेगा और साथी साथ वीडियो को सेर कीजिए आपके अगर फ्रेंड इस तरह का काम करते तो उसको भी हेल्प हो जाएगी और दोस्तों अगर आप थे लिडिक अगर होए अगर मन में तो आप मुझे जोरूर कोमेंट कीजिए और फी डाटा दोस्तों आगे आगे चलके वीडियो में आपको देखने को मिलेगी तो यहीं पर वीडियो खतम करता हूं दोस्तों थैंक्स फर वाचिंग माई वीडियो धन्यवाद